वेलकम टू अजमेर असुई आज हम खेवर बनाएंगे ये राजस्तान में बहुत ज़्यादा फेमस है और ये सावन के महीने में बहुत ज़्यादा बनाए जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा पसंद किये जाते हैं अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 2 कप मैदा, शुगर 2 कप, घी 1 थर कप, सबसे पहले एक बाउल में हम घी डालेंगे, इसमें हम 4 आइस क्यूब डालेंगे, अब हम इसे इस तरह हिलाते रहेंगे, हमें इसे तब तक हिलाना है, जब तक ये क्रीम की तरह वाइट नहीं हो जाएं, इसे तब तक हिलाना है जब तक ये बिल्कुल लाइट वेट ना हो जाए और ये देखे हमारा बिल्कुल क्रीम की तरह तयार हो गया है अब हम वजीवी आइस क्यूब को बहार निकाल लेंगे अब हम इसमें मैदा डालेंगे और इसे हाथ से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे इसमें मैंने चल्ड वाटर यूज करा है चल्ड वाटर में मैंने आइस क्यूब डाल के रख रखी थी इसमें जितना अच्छा ठंडा पानी होगा ये बहुत अच्छे बनेंगे इसमें मैंने दो कप पानी डाला है इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे या भी मेरा बैटर थोड़ा गाड़ा लग रहा है इसमें हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे इसमें मैं वन फूर्ट कप पानी और डाल रहे हूँ इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब हम इसे आठ से दस मिनट तक इस तरह हिलाते रहेंगे ये हमारा बैटर तयार है और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए हम तेल को हाई फ्लेम पर गरम करने के लिए रख देंगे ये हमारा तेल गरम हो चुका है और हमने बरतंस में आदे से भी कम तेल लिया है इसमें हम डेट फिट की हाइट से बैटर को डालेंगे अब देखिए इसमें जाग कम हो रहे है अब हम फिर से इसमें बैटर डालेंगे इस बार भी मैंने आदा चमज बैटर ही लिया है इस बरतं में केवर बनाना बहुत ही आसान है इसमें हमें मोल्ट की जरुद भी नहीं परती ये इजीली बन जाते है देखेगा ये कितने अच्छे बन कर निकलेंगे इस तरह से हम 4-5 बार बैटर को डालेंगे आप चाहे तो और भी मोटा बना सकते हैं आप और भी जादे बैटर का यूज कर सकते हैं अब हम इस तरह से चाको से इसको साइड में कर लेंगे कि इसमें हम और बैटर डालेंगे जब भी हम घेवर बनाएंगे हमारा बैटर एकदम ठंडा होना चाहिए आप इसे आइस क्यूब्स पर रख सकते हैं एक बार और हम बैटर को डालेंगे इसमें उसी हाइट से हमें बैटर को डालना है हमें बैटर को बीच के होल में ही डालना है हम नाइफ से इसको साइड में से इस तरह से हटा लेंगे यह देखे कितने इजी लिए ऐसे हट रहे हैं और यह बिलकुल अच्छे से घूम भी जाएंगे इसको हम डिप कर लेंगे ताकि अच्छे से उपर से जिख जाएंगे इसे हम अच्छे से फ्राय करेंगे ताकि इसका कलर अच्छा सा आ जाएंगे हमारी गीवर का कलर बिलकुल अच्छा आ चुका है अब हम इससे इस तरह से निकाल लेंगे यह देखे हमारा गीवर कितना अच्छा बनकर तयार हुआ है अब हम उसी तरह से दूसरा गीवर भी तयार करेंगे हम उसी हाइट से बैटर को डालेंगे हमें गैस के फ्लेम को हाई रखना है हमारा तूसरा गीवर भी बनकर तयार है और यह देखे इसका कलर भी कितना अच्छा है और यह कितना जालीदार बना है देखे हमारा गीवर कितना परफेक्ट बना है कितना जालीदार गीवर बना है यह बहुत जादा सुंदर दिख रहा है अब हम चाशनी बनाएंगे इसके लिए हम पैन में शुगर डालेंगे इसमें हम 1.5 कप पानी डालेंगे मैंने 2 कप शुगर में 1.5 कप पानी डाला है इसे हम शुगर घुलने तक पकाएंगे ये हमारी शुगर घुल चुकी है इसे हम 3-4 मिनट और पकाएंगे हमें एक तार की चाशनी तयार करनी है ये देखिए इस तरह से हमारी इसमें ड्रॉप किर रही है और ये हमारी चाशनी तयार है अब मैं इसे हाथ से भी चेक करके बताती हूँ ये देखिए इसमें तार बन रहे है और ये मेरी एक तार की चाशनी तयार है मैंने गेवर के नीची स्टैन लगा लिया है अब हम चाश्नी को इसमें डालेंगी यह हमारी चाश्नी हलकी ठंडी हो चुकी है हम गरम गेवर में चाश्नी नहीं डालते हैं इस तरह से हम सारे गीवर में चाशनी डाल लेंगी यह हमारी गीवर सर्फ करने के लिए तयार है यह देखे कितने अच्छे हमारे गीवर बने हैं यह कितने जालीदार गीवर बने हैं और यह एकदम पॉफेक्ट गीवर बने हैं आप इसे अब easily घर पर बना सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें